हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल NYPP holistic cure में। एसिड एल्कलाइन इम्बैलेंस शरीर में रोगों के शुरुआत का एक बहुत बड़ा कारण होता है। शरीर में एसिड एल्कलाइन के इम्बैलेंस होने से कई तरह के लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स जैसे कि diabetes, हाई Blood pressure, मोटापा, हड्डियों की कमजोरी, थकान, लो एनर्जी लेवल, जोड़ों और मांसपेशियों में दर्द, कब्ज, indigestion, fungal infections, mood changes, kidney problems के साथ साथ कोलेस्ट्रॉल और वीक इम्यूनिटी जैसे प्रॉब्लम्स देखी जाती है। इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाए रखने के लिए शरीर में एसिड एल्कलाइन का बैलेंस रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। सो आइए फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखते हैं कि कैसे जानें कि हमारे शरीर का एसिड एल्कलाइन बैलेंस है या नहीं, साथ ही शरीर में एसिड एल्कलाइन को कैसे बैलेंस बनाए रखें। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। एसिड एल्कलाइन के बैलेंस के बारे में जानने से पहले हमें पीएच के बारे में जानना होगा। तो पीएच एक स्केल है जिस पर हम एसिड और एल्कलाइन की गणना करते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारे शरीर में ब्लड का पीएच 7.4 होता है, लेकिन कई बार गलत खान-पान और रहन-सहन से इसकी मात्रा कम या फिर ज़्यादा हो जाती है। जब ब्लड का पीएच 7.4 से कम होता है तब शरीर में एसिड की मात्रा बढ़ने लगती है और जब 7.4 से अधिक होता है तब एल्कलाइन की मात्रा बढ़ने लगती है। ब्लड में एसिड और एल्कलाइन की मात्रा अधिक या फिर कम होने से एसिड एल्कलाइन इम्बैलेंस हो जाता है, जिसके कारण शरीर में कई तरह के रोग उत्पन्न होने शुरू हो जाते हैं। एक नॉर्मल रेंज की अगर हम बात करें तो ब्लड का आइडियल पीएच 6.8 टू 7.5 के बीच नॉर्मल होना चाहिए। जैसा कि हमारे भोजन में कुछ कुक्ड फूड होते हैं जैसे कि राइस, चपाती, सब्जियां और दालें, तो ये सारे फूड एसिडिक फूड के कैटेगरी में आते हैं। इसके विपरीत जैसे कि सैलेड, फल, सब्जियां, जूसेज वगैरह और दूसरे रॉ फूड एल्कलाइन कैटेगरी में आते हैं। वैसे तो शरीर में एसिड या फिर एल्कलाइन के कम या ज़्यादा होने से प्रॉब्लम्स शुरू हो जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर बीमारियां शरीर में एसिड के लेवल के बढ़ने के कारण देखे जाते हैं। शरीर में एसिड की मात्रा के बढ़ने से कई तरह के प्रॉब्लम्स जैसे कि मोटापा, अपच, वजन का बढ़ना, low metabolism, low blood pressure, chronic inflammation, kidney और ब्लेडर का डिजीज, किडनी स्टोन, मधुमेह, कब्ज, हड्डियों की कमजोरी के साथ साथ osteoporosis, fracture, piles, depression, muscles और joints में pain, mood changes, low level of energy, slow digestion, थकान और फंगल इन्फेक्शन जैसे प्रॉब्लम्स शुरू हो जाते हैं। इसके साथ ही शरीर में एल्कलाइन के बढ़ने से कई तरह की बीमारियां जैसे कि high blood pressure, loose motions और रनी नोज जैसे कुछ प्रॉब्लम्स देखे जाते हैं।
ज़्यादातर बीमारियाँ शरीर में एसिड के बढ़ने से होता है और इसका कारण यह है कि हम समय से भोजन नहीं करते हैं, रॉ फूड्स कम लेते हैं, इसके साथ ही पैक्ड फूड और मार्केट की चीज़ें खाना पसंद करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपके शरीर में एसिड की मात्रा को बढ़ा देते हैं और फिर शरीर में एसिड एल्कलाइन बिगड़ जाता है और फिर कई तरह के प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं। प्राकृतिक चिकित्सा के अनुसार शरीर में बहत्तर हज़ार नाड़ियाँ होती हैं, जिसमें से तीन मुख्य होते हैं, जिन्हें ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना कहते हैं। ईड़ा नाड़ी चंद्र नाड़ी होता है, जो चंद्रमा की तरह शांत और शरीर में बाईं तरफ स्थित रहता है। पिंगला नाड़ी को सूर्य नाड़ी भी कहा जाता है, जो शरीर में दाईं तरफ स्थित रहता है और इसकी प्रकृति गर्म होती है। इसके साथ ही सुषुम्ना नाड़ी शरीर के बीच में स्पाइनल कॉर्ड में मौजूद होता है, जो बाकी सभी नाड़ियों को कंट्रोल करता है। शरीर में एसिड और एल्कलाइन का बैलेंस इन्हीं नाड़ियों के ऊपर डिपेंड रहता है। अब बात करेंगे कि एसिड एल्कलाइन के इम्बैलेंस को कैसे जानें। तो जैसा कि मैंने आपको नाड़ियों के बारे में बताया, अगर आपके शरीर में बाईं तरफ किसी भी तरह का प्रॉब्लम्स आपकी हथेलियों में, पैरों में या फिर किसी भी एरिया में अगर दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब है कि एसिड बढ़ा हुआ है। और अगर किसी भी तरह का प्रॉब्लम्स, दर्द, कमजोरी दाईं तरफ दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब यह है कि शरीर में एल्कलाइन की मात्रा बढ़ा हुआ है। इसके अलावा सलाइवा और यूरिन के ज़रिए हम अपने शरीर के पीएच के बारे में पता लगा सकते हैं, जिसके लिए पीएच टेस्ट स्ट्रिप किट से यूरिन के कलर को कंपेयर करके इसका पता लगा सकते हैं। अब बात करेंगे कि शरीर में एसिड एल्कलाइन के बैलेंस को कैसे बनाए रखें। हम अपने हर रोज़ के भोजन में फल, सलाद, सब्जियां, raw foods, juices, dry fruits, boil vegetable की मात्रा को बढ़ा करके एसिड एल्कलाइन बैलेंस को बनाए रख सकते हैं। इसके साथ ही प्राणायाम और ब्रीदिंग एक्सरसाइज के जरिए प्रॉपर ऑक्सीजन की मात्रा शरीर में पहुंचा करके हम एसिड और एल्कलाइन के बैलेंस को बनाए रख सकते हैं। योगा और एक्सरसाइज के जरिए बोन मसल्स और शरीर के दूसरे ऑर्गन्स को एक्टिव रख करके शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकाल करके शरीर में एसिड एल्कलाइन के बैलेंस को बनाए रख सकते हैं। इसके साथ ही तनाव, अवसाद और चिंता को दूर करके मेडिटेशन के जरिए हम मन को शांत करके शरीर में टॉक्सिन्स को कम कर सकते हैं। साथ ही मसाज एक बहुत ही अच्छी टेक्निक होती है शरीर के ऑर्गन्स को एक्टिव रखने के लिए, जिसके द्वारा ऑर्गन्स को एक्टिव रख करके शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकाला जा सकता है। लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स के कंडीशन में लाइफस्टाइल को चेंज करके ड्रग की मात्रा को रिड्यूस करके हम एसिड एल्कलाइन के बैलेंस को बनाए रख सकते हैं। इसके साथ ही स्पाइसी, ऑयली और फ्राइड फूड के साथ साथ स्ट्रीट फूड और पैक्ड फूड को अवॉइड करके हम एसिड एल्कलाइन के बैलेंस को बनाए रख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।